So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। फाइनली जो आप लोगों का कल बोकारो चौकीदार का एग्जामिनेशन हुआ, उसका तो एग्ज़ाम एनालिसिस किस सेक्शन से कितने प्रश्न पूछे जा चुके थे उसका कंप्लीट एनालिसिस आप लोग को कल ही वीडियो दे दिया गया था। आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग कंप्लीट क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन हमारे तक पहुंच पाई है, अप्रोक्स 45 के समथिंग क्वेश्चन हमारे पास पहुंच पाए हैं और 5 है जो कि वो आप लोग का लैंग्वेज पेपर का वो तो नहीं पहुंच पाया, बट इसके अलावा जो भी क्वेश्चन आप लोग के पूछे गए इसका कंप्लीट यहाँ पे पेपर क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस यहाँ पे देखने वाले हैं। जो अभ्यर्थी सबसे पहले बोकारो चौकीदार का एग्जामिनेशन दिए हैं, आप लोग यहाँ पे आंसर की आप लोग मैच कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आप सबों को एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों का जो आंसर की है वो भी बहुत ही जल्द आप लोगों का, साथ ही साथ आंसर की के साथ आप लोग का फिजिकल डेट भी बहुत ही जल्द वो चीज़ अनाउंस कर दिया जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट जिनका नंबर अच्छा आ रहा होगा अपने से सेल्फ एनालिसिस करने के बाद वो आप लोग दौड़ की तैयारी में लग जाइए। चूँकि रिटेन एग्ज़ाम ये आप लोग का पहला चरण था, पहला पड़ाव था। ज़रूरी नहीं कि आप रिटेन एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर जाइएगा तो दौड़ में भी आप लोग सफल हो जाइएगा। सो तो जितना मेहनत आप लोगों ने रिटेन एग्ज़ाम को दिया है उससे कई ज़्यादा गुना मेहनत आप लोग को दौड़ में करने की ज़रूरत है। चूँकि इस एग्ज़ाम के लिए मेन है दौड़। आप खुश मत हो जाइएगा कि मेरा 40, 45, 48, 49 क्वेश्चन सही हो रहा है, वो हो रहा है वो अलग बात है, बट अभी भी आप लोगों के सामने चरण वो पड़ाव अभी भी बाकी है। चूँकि देखिएगा इसमें दौड़ में एवरेज बच्चा दौड़ में सफल होगा और दोनों के नंबर जोड़ करके ही आप लोग को मेरिट लिस्ट बनाए जाएंगे। फिलहाल चलिए क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। पहला जो क्वेश्चन आप लोग का पूछा गया था, देखिए, बोकारो जिला में स्वतंत्रता सेनानी होपन मांझी और लक्ष्मण मांझी किस गांव से संबंध रखते हैं? तो ये स्वतंत्रता सेनानी है जो कि होपन मांझी और लक्ष्मण मांझी ये किस गांव से संबंध रखते हैं? ये कर्माटांड़ गांव से संबंध रखते हैं। किस गांव से? कर्माटांड़ गांव। मिलाते जाइएगा आप लोग, कर्माटांड़ गांव। अगला प्रश्न है, बोकारो जिला में जैप की कौन सी बटालियन है? तो जैप की कौन सी बटालियन है? जैप 4 ये आप लोगों का बोकारो जिला में है। नेक्स्ट प्रश्न है, बीसीसीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बीसीसीएल का फुल फॉर्म है भारत कोकिंग कोल लिमिटेड। अगला प्रश्न है, कौन सा मुख्यमंत्री के कार्यकाल में बोकारो जिला बना? बोकारो जिला का गठन 1991 ईस्वी में, और उस समय मुख्यमंत्री पद पर कौन थे?
उस समय आप लोगों को ये बिहार का ही हिस्सा हुआ करता था, तो उस समय लालू यादव उस समय मुख्यमंत्री थे। अगला प्रश्न है कि काशी ईश्वर प्रसाद चौबे बोकारो जिले में कहाँ से संबंध रखते हैं? ये भी एक आप लोग के स्वतंत्रता सेनानी है और ये आप लोग का कसमार से संबंध रखते हैं। कहाँ से? कसमार से ये संबंध रखते हैं। अगला प्रश्न है, कोल विद्रोह कब हुआ? तो 1831-32 ईस्वी में ये घटना हुई है कोल विद्रोह। बोकारो में कौन से विद्युत ताप गृह है? बोकारो में कौन सा विद्युत ताप गृह है? ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग करने वाली बात हो जाती है। वहाँ पे तीन ताप विद्युत गृह है, एक तो बोकारो ताप विद्युत गृह, एक तेनुघाट ताप विद्युत गृह और एक चंद्रपुरा ताप विद्युत गृह। ऑप्शन में जो भी होगा आप लोगों का वो अपने अकॉर्डिंग वो चीज़ देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री थे? तो झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? बाबूलाल मरांडी। झारखंड राज्य में कौन ईस्वी में अलग हुआ? झारखंड राज्य कौन से ईस्वी में अलग हुआ? तो 2000 ईस्वी में झारखंड राज्य बिहार से अलग हुआ। झारखंड राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो वर्तमान में अभी 24 जिला, बट झारखंड राज्य गठन के समय जिलों की संख्या 18 थी। अब क्या प्रश्न पूछा गया था वो आप लोग देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, देखिए ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया था, लुगुबुरु में कौन सा महीना में मेला लगता है? तो लुगुबुरु में कौन सा महीना में मेला लगता है? कार्तिक पूर्णिमा के समय। तोपचाची झील कौन सा जिला में है? देखिए ये झारखंड का, चूँकि बोकारो का ये पड़ोसी जिला है, वहाँ से ये प्रश्न पूछ दिया गया था झारखंड से। तोपचाची झील ये हम लोग का धनबाद में है। और एक प्रश्न है, देखिए तोपचाची झील कौन सा पठार में है? तो संपूर्ण झारखंड ये हमारा तो छोटा नागपुर ही पठार है, तो छोटा नागपुर ही पठार आप लोग का आंसर यदि ऑप्शन होगा तो वही होगा। बोकारो कौन सा प्रमंडल में आता है? तो बोकारो जिला कौन सा प्रमंडल में आता है? उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में। अगला प्रश्न देखिए, बोकारो कौन सा पठार में है? तो बोकारो भी हमारा छोटा नागपुर पठार में ही अवस्थित है। बोकारो का पुराना नाम क्या है? तो बोकारो का पुराना नाम है माराफारी। बोकारो का पूरा नाम क्या है? पुराना नाम माराफारी। तेनुघाट डैम कब बना था? तेनुघाट डैम इसका निर्माण तो आप लोग का 1973 ईस्वी में किया गया था, बट अभ्यर्थियों से ये चीज़ जानकारी के मुताबिक पता चला है कि तिहत्तर ये सब ऑप्शन में नहीं था, चौहत्तर जहाँ तक था ऑप्शन में। यदि चौहत्तर ऑप्शन में होगा तब तो चौहत्तर ही इसका आंसर होगा। संथाल में गांव के मुखिया प्रधान को क्या कहते हैं? संथाल में गांव का मुखिया प्रधान को क्या चीज़ कहते हैं? तो किस नाम से जाना जाता है? मांझी नाम से जाने जाते हैं। देखिए पारसनाथ से प्रश्न पूछा गया था कि पारसनाथ कौन सा जिला में है? पारसनाथ कौन सा जिला में है? तो पारसनाथ ये हमारा गिरिडीह जिला में है। बोकारो जिला को कौन सा जिला को तोड़ करके बनाया गया था? बोकारो जिला का निर्माण किस जिले को तोड़ करके निर्माण किया गया था? तो बोकारो जिला आप सभी को पता होगा गिरिडीह और धनबाद जिला से इसका निर्माण किया गया है। अब देखिए हम लोग यहाँ पे उन प्रश्न को देखने वाले हैं जो कि और भी प्रश्न पूछे गए। यहाँ पे हम लोगों ने 20 प्रश्न को देखा और सारे प्रश्न आप लोगों को देखिए कौन सा प्रश्न पूछा गया था। एक तो झारखंड का लोकसभा क्षेत्र कितना है? तो झारखंड में 14 लोकसभा क्षेत्र है, ये प्रश्न पूछा गया था। साथ ही आप लोगों का बोकारो में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कितनी है? 4 है, ये भी प्रश्न पूछा गया था। झारखंड में सेफील्ड, सेफील्ड ये कहाँ है? ये भेंडरा बोकारो में है, ये भी प्रश्न आप लोगों का पूछा गया था। साथ में बोकारो जिला का साक्षरता दर तो वो बहत्तर पॉइंट जीरो एक, ये प्रश्न पूछा गया था। साथ में एक पूछा गया था कि कुल गांवों की संख्या कितनी है, तो सात सौ इक्यावन, सात सौ अड़तालीस। ऑप्शन में जो भी डाटा आप लोग को देखने को मिला होगा वही चीज़ आंसर टिकोट कीजिएगा, क्योंकि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग डाटा दिया गया, गांव सात सौ इक्यावन या सात सौ अड़तालीस। पंचायत का संख्या पूछा गया था, पंचायत का संख्या कुल कितने हैं, तो दो सौ उनचास पंचायत है आप लोगों के बोकारो जिला में। कुल प्रखंड की संख्या पूछी गई थी तो कुल नौ प्रखंड है आप लोगों का, ये भी प्रश्न पूछा गया था। कुल जनजाति की संख्या तैंतीस, ये प्रश्न पूछा गया था। पूछा गया था बोकारो थर्मल किस नदी पर है, तो बोकारो नदी पर है। बोकारो स्टील प्लांट किसके अंतर्गत कार्यरत है, तो सेल के अंतर्गत कार्यरत है, Steel Authority of India Limited, ये प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न पूछा गया था कि बोकारो जिला किस राज्य के साथ सीमा टच करता है, तो पश्चिम बंगाल के साथ सीमा टच करती है। बोला गया था इनमें से कौन सा नदी जो कि बोकारो जिला से होकर के नहीं गुजरती है, तो उत्तरी कोयल ऑप्शन में था, तो उत्तरी कोयल ही उसका सटीक आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो कि पूछा गया था कि दसम जलप्रपात कौन सा जिला में है, तो दसम जलप्रपात ये हमारा रांची जिला में है। प्रश्न पूछा गया था विस्फोटक फैक्ट्री, विस्फोटक फैक्ट्री ये आप लोग का कहाँ पे है, तो ये गोमिया में है। स्थान पूछा गया था बेसिकली ईस्वी उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में, तो विस्फोटक फैक्ट्री जो एक्सप्लोसिव वाला है ये गोमिया में है, ये प्रश्न पूछा गया था। संथालों के जनक किन्हें कहते हैं, तो संथालों के जनक कौन माने जाते हैं, संथालों के पिता कौन माने जाते हैं, लुगु बुरु, ये प्रश्न आप लोगों से पूछा गया था। और जो आप लोग का एक हथिया पत्थर मेला कहाँ पे लगता है, तो फुसरो बेरमो प्रखंड में, ये प्रश्न पूछा गया था। पूछा गया था कौन सा कोलवासरी आपका बोकारो जिला में है, तो कोलवासरी, कौन सा कोलवासरी, एक प्रश्न आप लोगों का पूछा गया था कि बोकारो किस लोकसभा क्षेत्र से संबंधित रखता है, तो पता होगा बोकारो विधानसभा क्षेत्र ये आप लोगों का धनबाद लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत में आता है। एक प्रश्न पूछा गया था संथालों के पुजारी को किस नाम से जाना जाता है, तो संथालों के पुजारी पाहन को कहा जाता है। और लैंग्वेज पेपर में यदि हम लोग खोरठा की बात करते हैं तो खोरठा में देखिए प्रश्न पूछा गया था कि जो मंडप पर्व से एक प्रश्न पूछा गया था कि जो प्रश्न इस प्रकार पूछा गया था कि आग सिंगारी को वो खींचने की प्रथा किस पर्व में होता है, तो मंडप पर्व में होता है। एक कर्मा पर्व से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया था। साथ में एक प्रश्न ये पूछा गया था कि सखुआ का पत्ता का यू सखुए के पत्ता का जो भी पूजा है वो किस त्यौहार में किया जाता है, तो सरहुल में। एक प्रश्न पूछा गया था कि खोरठा दिवस कब मनाया जाता है, तो खोरठा दिवस आप लोग का 25 दिसंबर को मनाया जाता है। खोरठा में संज्ञा के भेद पूछे गए थे 5। तो ये ओवरऑल आप लोग का जो सारा क्वेश्चन है जो कि वो 40 से 45 प्रश्न यहाँ पे बताने के प्रयास किया गया। ये सारे प्रश्न आप लोगों के बोकारो चौकीदार के एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। तो यदि दूसरे ज़िले के अभ्यर्थी देख रहे हैं तो आप लोग यहाँ से इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया होगा कि क्वेश्चन है जो कि तीन ही सेक्शन से आप लोग के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एक झारखंड जीके, एक आपका अपना जिला और साथ में लैंग्वेज पेपर। झारखंड जीके का महत्व दे सकते हैं 10 क्वेश्चन, 35 आपका अपना जिला से और 5 आपका लैंग्वेज पेपर से। बस यही पैटर्न है। और जो भी रिसेंट में जितना एग्ज़ाम हुआ है गुमला, गिरिडीह, सिमडेगा, बोकारो, हर एक ज़िला में यही पैटर्न देखा गया है।